नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ मौसमी mousumi's kitchen में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो मैं आज एक नई रेसिपी लेकर चली आई हूँ। मैं बनाऊँगी छेना पोड़ा। छेना पोड़ा उड़ीसा की एक ट्रेडिशनल मिठाई है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। तो सबसे पहले मैं दूध ले ली हूँ। यहाँ गाय का दूध डेढ़ लीटर है। तो गाय के दूध से छेना बहुत सॉफ्ट बनता है और आप लोग चाहे तो पैकेट के दूध से भी बना सकते हैं। तो यहाँ गाय का दूध डेढ़ लीटर ले ली हूँ और चीनी चार पाँच चम्मच चीनी और काजू किशमिश छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर ले ली हूँ और यहाँ इलायची पाउडर और सूजी। तो पहले मैं दूध में उबाल आने के लिए ले ली हूँ। तो दूध में जब उबाल आ जाएगा तो मैं दो चम्मच विनेगर और दो चम्मच पानी मिलाकर यहाँ रख दी हूँ। तो धीरे धीरे डालकर इसे मैं छेना बना लूँगी। तो थोड़ा सा और विनेगर डाल दूँगी मैं। तो देखिए, थोड़ा सा और विनेगर डालकर मैं छेना बना ली हूँ। तो देखिए, छेना बनकर तैयार है मेरा। पानी और छेना अलग अलग हो गया है। तो मैं इसे छान लूँगी। तो यहाँ एक साफ कपड़ा ले ली हूँ। यह कपड़ा में मैं छान लूँगी और एकदम से पानी नहीं निचोड़ना है, थोड़ा पानी रहेगा। तो देखिए, मैं छान ली हूँ और पानी को अलग से रख दूँगी मैं साइड में। तो इसे मैं बोल में ले लूँगी छेना को। छेना को मैं बोल में लेकर मैं इसे चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से इसे मसल लूँगी और इस तरह से मसलने से सॉफ्ट बन जाएगा एकदम छेना। तो छेना जब गर्म रहेगा उसी समय मैं इसमें सूजी डाल दूँगी दो चम्मच। तो देखिए, छेना एकदम सॉफ्ट बन गया है। तो छेना गर्म रहते रहते इसमें सूजी डालना है। दो चम्मच सूजी डाल दी और पाँच चम्मच चीनी। आप लोग अपने पसंद से इसमें चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए, सूजी और चीनी को मैं अच्छी तरह से मिलाकर इसे मैं पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख दूँगी ताकि सूजी एकदम फूल जाए। तो मैं पंद्रह मिनट के बाद ढक्कन खोलकर थोड़ा सा चला लूँगी। इसके बाद मैं काजू किशमिश जो काट कर रखी थी उसे डालकर और थोड़ा इलायची पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद एक चम्मच घी डाल दूँगी। तो घी को मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी।
तो इसको साइड में रखकर मैं देखिए एक कंटेनर ले ली हूँ। कंटेनर में मैं एक चम्मच घी चारों तरफ से ब्रश कर लूँगी। ब्रश ब्रश से मैं चारों तरफ से लगा लूँगी घी को। और एक पेपर इस तरह से काट कर रख दी थी, आप लोग बटर पेपर भी दे सकते हैं। तो मैं पेपर के ऊपर भी थोड़ा सा घी ब्रश कर लूँगी। तो मैं इसके ऊपर भी ब्रश कर ली हूँ घी। और जो मैं बैटर बनाकर रखी थी छेना का, उसको मैं इसमें डाल दूँगी और डालकर अच्छा से अच्छी तरह इसे मिला लूँगी, चारों तरफ से एक बराबर कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से मैं बराबर से कर ली हूँ। और मैं एक कुकर में बेक करूँगी इसे, इसीलिए कुकर में आधा किलो नमक डालकर इसे मैं पंद्रह मिनट हाई फ्लेम में रखकर गरम कर लूँगी। तो कुकर में देखिए, कुकर का सीटी और गास्केट मैं उतार कर रख दी हूँ और इसे पंद्रह मिनट में हाई फ्लेम में गरम कर लूँगी। इसके बाद पंद्रह मिनट के बाद मैं ढक्कन को खोल दूँगी और ये गरम हो गया है। अब फ्लेम को मीडियम में रख दूँगी और मीडियम में रखकर इस तरह से मैं एक स्टैंड अंदर रख दी हूँ और ये जो बैटर मैं बनाई थी इसे मैं धीरे से यहाँ रख दूँगी और रखने के बाद मैं ढक्कन लगा दूँगी। और ढक्कन लगाने के बाद इसे मैं तीस मिनट मीडियम फ्लेम में बेक कर लूँगी। तो देखिए मैं ढक्कन लगा ली हूँ और तीस मिनट के बाद मैं फिर लौट कर आ रही हूँ। फ्लेम को एकदम मीडियम में रखना है। तो दोस्तों मैं तीस मिनट के बाद लौट कर आई हूँ। एक बार खोल कर मैं चेक कर लूँगी इसे। तो देखिए चारों तरफ से ब्राउन कलर हो गया है, लेकिन बीच में अभी भी वाइट है, इसीलिए इसे पंद्रह मिनट और हम रख देंगे बेक होने के लिए। और फ्लेम को मीडियम में रखकर और पंद्रह मिनट हम बेक कर लेंगे। तो पंद्रह मिनट के बाद मैं फिर से खोलकर इसे चेक कर लूँगी।
तो देखिए पंद्रह मिनट के बाद मैं खोल कर देख लूँगी। तो ये एकदम से रेडी है, मेरा छेना बन गया है। तो इसे मैं धीरे से उठा लूँगी और उठाकर मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी साइड में। तो ये जब ठंडा होगा तब मैं इसे काट कर दिखाऊँगी आप लोगों को। तो देखिए दोस्तों, मैं ढककर पंद्रह मिनट इसे रख दूँगी ठंडा होने के लिए। तो देखिए मैं पंद्रह मिनट के बाद लौट आई हूँ और इसे मैं चाकू से साइड थोड़ा थोड़ा साइड से घुमा लूँगी। और इसे मैं एक प्लेट में उलट कर रख दूँगी। तो देखिए इस प्लेट में मैं इसे धीरे धीरे उलट लूँगी और ऊपर से थोड़ा सा हाथ से इस तरह से दबा लूँगी। तो देखिए कागज़ मेरा पेपर ए, तो मैं इसे काट कर दिखा रही हूँ आप लोगों को। तो देखिए आप लोग इस तरह से बनाकर खाएंगे। आशा करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा मेरी ये वीडियो। तो देखिए कितना सुंदर बना है छेना पोड़ा। आप लोग ज़रूर बनाकर खाएंगे घर में और सबको खिलाएंगे। तो देखिए मेरा छेना पोड़ा कितना सुंदर बना है, खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। तो दोस्तों आप लोग इसे बनाकर ज़रूर खाएंगे। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएंगे और लाइक शेयर करेंगे और सब्सक्राइब प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे। तो मैं फिर एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी आप लोगों के पास। तो अभी के लिए चलती हूँ। Thank you.